नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले AMD vs NFCC के बीच होने वाले मैच के बारे में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले मैच के डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में, आ, कुछ प्लेयरों के स्टैट्स मैं आपको दिखाऊंगा जिससे कि आपको अपनी एक खुद की अच्छी खासी विनिंग टीम बनाने में हेल्प हो जाएगी, मदद हो जाएगी, चाहे वो Dream11 का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। आखिर में ऑफकोर्स मैं आपको Dream11 की तीन विनिंग टीम्स भी दिखाऊंगा जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच की डिटेल से। दोस्तों सीरीज का नाम है fan code E C S T ten Cyprus 2021 और इस सीरीज का ये उनतालीसवां और चालीसवां मैच है। जी हाँ दोस्तों, आप कहेंगे उनतालीसवां चालीसवां, दोस्तों ये इन दोनों के बीच दो या किस दो या ज़्यादा घंटे के अंतर से लगातार दो मैचेस होने वाले। टीमों की अगर बात कर लेते तो M docs C C versus Nico Nicosia fighters के बीच ये मैच है, यानी AMD vs NFCC के बीच ये मैच है। और डेट और टाइमिंग की अगर बात करते हैं तो थर्सडे ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर यानी आज ही के दिन रात को साढ़े नौ बजे पहला मैच होने वाला है। वेन्यू की अगर बात करें तो एनपॉन्स क्रिकेट फ्लोर लाइम सोलो लीमा सोल है दोस्तों। वही अगर आप इसकी लाइव स्ट्रीमिंग देखना चाहते हैं तो ज़रूर देख सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग देख सकते हैं आप फैन कोड पर। अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट की, जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है मैच की। तो दोस्तों पिच रिपोर्ट के अनुसार ये दुनिया में अभी जो है पिच दुनिया में सबसे बेस्ट लग रहा है बैटिंग के लिए, यानी जो भी टीम टॉस जीतेगी ऑफकोर्स मुझे लगता है कि चेस करने का फैसला कर सकती है, यानी गेंदबाजी करने का फैसला कर सकती है, क्योंकि यहाँ पे बैटिंग पिच है दोस्तों, दोनों पारियों में कुछ भी चेंजेस नहीं होने वाले, गेंदबाजी को यहाँ पे शायद कुछ भी मदद ना मिले। तो इंटरेस्टिंग होगा यहाँ पे कौन के ज़्यादा को स्कोर बनाता है और कौन ये मैच जीतता है। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे AMD की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। प्रीताज देओल, सी शाह, अविनाश राणे, राहुल शुक्ला, श्रीकांत के, Swaroop Patnaik, I I Kancharla, Aritra Chaudhary, Sumit Advani, S Kumar और गिरिधर सिंह। इस तरह से रह सकते हैं एएमडी की प्रोबेबल इलेवन या फिर प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन भी आप कह सकते हैं। अब बात कर लेते हैं एनएफसीसी की प्लेइंग इलेवन की, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। Abdul Al Tasmin, N Chaudhary, P Miha, K Mohammad, M Rahman, S A Shukur, Kamran Ahmad, Alvi Chaudhary, Naeem Khan, S Al Amin और सौरभ अहमद। तो इस तरह से रहेगी एनएफसीसी की प्रोबेबल इलेवन या फिर प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन भी आप कह सकते हैं। तो कुछ प्लेयरों के आपको स्टैट्स में दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो Dream11 के ऐप है फिर कोई दूसरा ऐप हो। इसे हम हॉट पिक्स या टॉप पिक्स भी कह सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे हॉट पिक्स है अब्दुल अल तस्मीन। जी हाँ दोस्तों, he has scored maximum runs for the fighters. Fighters के लिए इन्होंने सबसे ज़्यादा रन बनाए। In eight innings he has hammered 264 run with the high score of unbeaten 85। इन्होंने uh, सिर्फ आठ मैचेस खेले दोस्तों और दो सौ चौंसठ रन बनाने में कामयाब रहे और इनका हाई स्कोर अगर देखा जाए तो वो पिचासी का है। इसके साथ ही साथ अगर आगे हैरान आपको हैरानी होगी कि इनका स्ट्राइक रेट 204.55 का है, यानी उन्होंने तो आ, कम मैचेस में रन तो ज़्यादा बनाई है, हाई स्कोर भी ज़बरदस्त है और साथ ही साथ इनका स्ट्राइक रेट देखे जाए तो वो भी काफ़ी सरप्राइजिंग है। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, एस एल अमीन है। In eight innings he has pick six wickets with the best figure of twenty four for three. इन्होंने अब तक इस सीरीज़ में भी इन्होंने भी आठ मैचेस खेले जिसमें उनके हाथ छः विकेटें लगी है दोस्तों और काफ़ी बढ़िया रही, छः विकेटें उनको हाथ लगी है और उनका बेस्ट फिगर है चौबीस रन देकर तीन विकेट। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, विमल के, तो he has scored 163 run for AMD with the high score of 36 and hold strike rate of 142.98। यानी इन्होंने एक सौ तिरसठ रन बनाए AMD के लिए, साथ ही साथ इनका हाई स्कोर 36 का है और स्ट्राइक रेट भी करीब करीब एक सौ तिरालीस का है। हालांकि इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन फिर भी हम इन्हें हॉट पिक्स में ज़रूर रखेंगे। इसके बाद हितेश टी की बात कर लेते तो, तो in eight innings he has pick ten wicket. जी हाँ दोस्तों, दस विकेटें लिए उन्होंने सिर्फ आठ मैचेस में, जो कि काफ़ी बढ़िया मानी जा सकती है, काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों। और साथ ही साथ इनका बेस्ट फिगर की बात की जाए तो सत्रह रन लेकर दो विकेट है। तो इस तरह से ये कुछ हॉट पिक्स मैंने दिखा दिए दोस्तों। चलिए आप चलते हैं Dream11 के ऐप पे और देख लेते हैं Dream11 की तीन विनिंग टीम, जिससे कि आपका अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जरूर जीत सकते हैं। इसके लिए हमें जाना पड़ेगा Dream11 के ऐप पे। तो तो चलिए चलते हैं Dream11 के ऐप पे। जैसे कि अभी हमें उस मैच पर जाना है, ये देखिए दोस्तों, मैंने जैसे कि आपको बताया इनके बीच लगातार दो घंटे के अंतर से दो मैचेस है। तो इस तरह से मैंने ये दोनों मैचेस है दोस्तों, पहले मैच पर क्लिक कर लेंगे और ये वीडियो और ये टीमें दोनों मैचेस के लिए दोस्तों। अगर आ, आप अगर लगाते हैं अच्छे टीम्स तो मेरी टीम्स के अनुसार लगा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम आ चुके हैं, हमने क्लिक कर लिया इस मैच पर। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिए। मैं ऑलरेडी तीन टीम्स बना के रख चुका हूँ, जिसको मैं आपको my team पर क्लिक करके एक एक करके एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को लिया है और कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे कीपिंग में हमारे पास तीन बड़े बड़े ऑप्शन है दोस्तों। तो हम पहले टीम पहली बार तो सी शाह को लेने वाले हैं इस टीम में, बाकी किसी कीपर को इस टीम में नहीं लेंगे। चलते हैं बल्लेबाजी पर, तो यहाँ पे तीन ही बल्लेबाजों के साथ मैं जाऊंगा, एम रहमान के साथ जाऊंगा, उसके बाद एस को कोमीरिपू एस कोमी रुपेलु के साथ जाएंगे, के अहमद के साथ जाएंगे। तीनों की तीनों बेस्ट बैट्समैन है दोस्तों, तीनों ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है और काफ़ी अच्छे पॉइंट अब तक दे चुके हैं। तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलते हैं ऑलराउंडर्स पर, तो जिस तरह मैंने एक ही कीपर लिया है और चार तीन ही बल्लेबाज लिए, इसकी वजह से मेरे पास चार ऑप्शन रहेंगे ऑलराउंडर्स के। तो जितने भी ज़्यादा ऑलराउंडर्स हमारे पास रह सकते हैं उस उतना अच्छा रहता रहता है दोस्तों, क्योंकि ये दोनों बैक कर सकते हैं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो हमें डबल पॉइंट दे सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास वी कौंधारी को लिया है, उसके बाद ए एल तमीज तस्मीन को लिया है, उसके बाद एच ठंडा टंडनी को लिया है। तो ये तीनों की तीनों देख सकते हैं दोस्तों, इसमें से दो ने तो हज़ार से भी ज़्यादा पॉइंट दिए और एक ने 800 से ज़्यादा पॉइंट दिए। तो इन तीनों को लिया है दोस्तों मैंने। उसके साथ साथ और एक ऑलराउंडर को लिया है, इन्होंने भी 400 से ज़्यादा पॉइंट दिए। तो चारों के चारों ज़बरदस्त एस पंघल को इस टीम में शामिल किया है दोस्तों, ये भी काफ़ी बढ़िया है और ये तीन भी काफ़ी बढ़िया है। चारों के चारों ऑलराउंडर्स काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो इसीलिए मैंने इन चारों को पहली टीम में ले लिया है। चलते गेंदबाजी पर, तो गेंदबाजी में मैंने पी परवेश को लिया है, उसके बाद जो दूसरे गेंदबाज है एस अल अमीन को लिया है, उसके बाद एस अहमद को लिया है। तीनों की तीनों काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेल रहे हैं, काफ़ी बढ़िया विकेटें निकाल रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा पॉइंट अब तक दे चुके हैं। तो इसी वजह से मैंने इन तीनों को इस टीम में सिलेक्ट किया है। तो ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन रही है दोस्तों। इस टीम को कंटिन्यू पर क्लिक करके देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम में यहाँ पे वी कांधौरी को कैप्टन और एच टांडनी को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों। जैसे कि आपको दिखा दूँ, ये वी कांधुरी को काफ़ी कम लोगों ने एक हज़ार से ज़्यादा पॉइंट देने के बावजूद काफ़ी कम लोगों ने कैप्टन और वाइस कैप्टन लगाया, इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। अगर आप चाहे तो ज़रूर चेंज कर सकते हैं, लेकिन अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा होने वाला है, क्योंकि काफ़ी कम लोगों का इन पर ध्यान गया है। ए एल तस्मीन पर काफ़ी लोगों का ध्यान है, उनको सड़सठ पॉइंट परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया। तो ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, इन पर काफ़ी लोगों का कम ध्यान है, इसीलिए आपको ज़्यादा अर्निंग हो सकती है। चलिए टीम प्रीव्यू एक बार करा देता हूँ। तो सबसे पहले हमारे टीम में कीपिंग में है सी शाह, उसके बाद हमारे पास बल्लेबाजी में भी तीन बल्लेबाज है दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बता दूँ एस को कोरी पुले पुलेलू, उसके बाद के अहमद, एम रहमान, तीन बल्लेबाज है दोस्तों, तीनों की तीनों बेस्ट बल्लेबाज है। तीनों ने काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया अब तक और काफ़ी अच्छे पॉइंट अब तक दे चुके हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हैं। वही अगर बात कर लेते हैं तो वो ऑलराउंडर्स की, तो मेरे पास चार ऑलराउंडर्स है, उसमें है एस पांघल, उसके बाद एच टांडोरी, उसके बाद वी कांधूरी और ए एल तस्मीन। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर्स के पास साथ में ले जाने वाला इस टीम में काफ़ी ज़बरदस्त टीम बन रही है दोस्तों, ज़बरदस्त प्लेयर है हमारे पास। और उसके बाद अगर बात कर लेते तो पी प्रवेश को इस टीम में लिया है, माफ़ कीजिएगा मैंने गेंदबाजी के बारे में बात कर रहा हूँ अब, ए एस एल तस्मी अमीन को लिया है और एस अहमद को लिया है। तो कुल मिला के ज़बरदस्त हमारे पास ऑप्शन है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया टीम बन चुकी है। और ये टीम ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा दोस्तों, इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ये टीम सबसे बेस्ट बनने वाली मेरे ख्याल से आ, किसी भी आ, कोई भी बनाएगा तो इसमें सबसे बेस्ट टीम यही बनेगी वाली, क्योंकि सारे ऑप्शन है हमारे पास, बैटिंग भी अच्छी है, कीपर भी अच्छे हैं, ऑलराउंडर्स भी अच्छे हैं और गेंदबाज भी अच्छे हैं। तो इसीलिए मुझे लगता है कि ये टीम अगर आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़रूर आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं या फिर आपको अच्छी खासी अर्निंग तो ऑफकोर्स हो सकती है। उसके अलावा अगर आप नहीं चाहते ग्रैंड लीग लगाना तो स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर लगा सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि 99% ये टीम ग्रैंड लीग के लिए बनी है। तो ठीक है दोस्तों, इस टीम को अभी क्लोज कर कर सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को आपको एडिट करके मैं दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों दूसरी टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ। पहली टीम में मैंने सी शाह को लिया था कीपिंग में, इस बार ए चौधरी को लिया है। अ, तो चलिए बैटिंग की बात करते हैं तो यार इस बार मैंने चार बल्लेबाजों को लिया, एम रहमान को लिया है, जी सागवान को इस टीम में लिया है, पिछले टीम में नहीं ले पाए थे हमने, और आर हुसैन को भी इस टीम में लिया है, पिछले टीम में नहीं लिया था, और के अहमद को वापस लिया है। तो इस तरह से चार बल्लेबाजों को लिया है दोस्तों। यहाँ पे बैटिंग मैंने थोड़ी आ, मतलब आ, पक्की की है, यहाँ पे बैटिंग में थोड़े ज़्यादा ऑप्शन लिया है, एक ऑप्शन वही ऑलराउंडर्स पर चलते तो ऑफकोर्स हमारे पास दो ऑलराउंडर्स तो ऑफकोर्स रहेंगे ही, वी कांडूरी को तो लेना ही, ए एल तस्मीन को भी लेना ही है हमारे हर टीम में, क्योंकि इनको अगर छोड़ देंगे तो काफ़ी रिस्क हो सकता है, क्योंकि ये काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है। इन दोनों को तो ज़रूर लेंगे हम। उसके साथ हमने तीसरा जो ऑलराउंडर यहाँ पे चेंज किया है, इस बार मैंने पी मिहा को लिया है, इस पिछले टीम में इनको हम नहीं ले पाए थे, तो ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं और उन्होंने भी काफ़ी अच्छे पॉइंट अब तक दिए, तो ज़रूर आप इस तरह से भी टीम बना सकते हैं। चलिए दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए चलते गेंदबाजी पर। तो गेंदबाजी में मैंने ए राणे को लिया है, उसके बाद आर शुक्ला को लिया है और ए एस एल अमीन को लिया है। तो तीनों की तीनों ये भी बेस्ट गेंदबाज है दोस्तों, ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो इस टीम में मैंने सबसे बेहतरीन कैप्टन और वाइस कैप्टन लगाया, ए एल तस्मीन को कैप्टन और वी कांडूरी को वाइस कैप्टन। देख सकते हैं दोस्तों ये काफ़ी ज़बरदस्त है, इनको सड़सठ परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया और इनको बयालीस परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों ये भी ज़रूर। तो मैंने ए एल तस्मीन को कैप्टन बनाया क्योंकि सड़सठ परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने इनको कैप्टन बनाया और वी कांडूरी को वाइस कैप्टन बनाया क्योंकि ये भी इनको भी काफ़ी ज़्यादा लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया। एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ए चौधरी को मैंने लिया है एज अ विकेट कीपर। और वही अगर बात कर लेते हैं बैट्समैन के, तो मैंने यहाँ पर चार बल्लेबाज लिए हैं। जी सागवान को इस टीम में लिया है, पिछले टीम में नहीं ले पाया था। एम रहमान को लिया है, आर हुसैन को लिया है, इस बार पिछली टीम में इनको भी नहीं लिया था, और के अहमद को वापस लिया है। तो इस तरह से चार बल्लेबाज है, चारों के चारों बेस्ट परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों, और अच्छी खासी बैटिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं। तो ज़रूर आप इनको भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए दोस्तों गेंदबाज ऑलराउंडर्स की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे भी मैंने एक चेंज किया है, पी मिहा को लिया है और ए एल तस्मीन और वी कांडोरी को तो लेना ही है हर टीम में, क्योंकि इन्होंने हज़ार से भी ज़्यादा पॉइंट दिए, तो इनको छोड़ना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है और काफ़ी अच्छे फॉर्म में दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर रहे हैं, इसीलिए इनको छोड़ना नामुमकिन है। तो इसीलिए मैंने इनको भी नहीं छोड़ा है, इन दोनों को वापस लिया। वही अगर गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे थोड़े चेंजेस किए हैं। यहाँ पर आर ए राणे को लिया है, आर शुक्ला को लिया है, इन दोनों को पिछले टीम में नहीं लिया था हमने, इस टीम में लिया है। एस एल अमीन को वापस लिया है। तो वही अगर बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो मैंने यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ए एल तस्मीन को लिया, कैप्टन किया है, काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में, काफ़ी बढ़िया बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं और काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं, तो इकोनॉमी भी काफ़ी कम देते हैं गेंदबाजी में। वही अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो, तो वी कौंदोरी को वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी बढ़िया बैटिंग और बॉलिंग कर रहे हैं दोस्तों और काफ़ी अच्छे फॉर्म में है और बैटिंग में भी अच्छी खासी बैटिंग करते हैं और गेंदबाजी भी काफ़ी बढ़िया है इनकी। तो इसी वजह से इन दोनों को मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन किया है। तो डबल ऑप्शन देते हैं हमें बैटिंग और बॉलिंग में, इस वजह से हमें डबल पॉइंट मिल सकते हैं। तो इसीलिए अगर ए एल तस्मीन काफ़ी सक्सेस हो जाते हैं तो डबल पॉइंट के हमें कैप्टन होने की वजह से और भी डबल पॉइंट मिलने वाले हैं और इनके भी डेढ़ गुना पॉइंट मिलने वाले हैं वाइस कैप्टन के। तो इस वजह से मैंने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया दोस्तों। आप इसी तरह से बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो वही अगर बात कर लेते हैं, ये टीम भी अगर आप देखेंगे तो आपको ही रियलाइज़ होगा कि ये भी टीम ग्रैंड लीग के लिए बनी है दोस्तों। इसे भी आप वेस्ट मत कीजिएगा स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके। काफ़ी बेहतर टीम है, क्योंकि आपको बताता रहता हूँ जब तक आप मल्टीपल्स टीम नहीं लगाएंगे ग्रैंड लीग के लिए तब तक आपका जीतने का चांस काफ़ी कम रहेगा, जीरो परसेंट से भी ज़्यादा कम रहेगा दोस्तों। लेकिन अगर आप मल्टीपल्स टीम लगाते हैं तो आपके जीतने के चांसेस उतने ही बढ़ जाते हैं। तो इसीलिए मैं हर बार बताता रहता हूँ कि मल्टीपल्स टीम लगाए। तो इस टीम को भी अभी आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं कर सकते। अगर आप ग्रैंड लीग नहीं लगाते तो आप इसे स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हो। और तीसरी टीम भी काफ़ी बेहतर होने वाली है दोस्तों, उसको भी मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले विकेट कीपिंग में हमने फिर से यहाँ पे चेंज किया है दोस्तों, एन चौधरी को लिया है इस बार। पिछले दोनों टीमों में अलग अलग कीपर थे, इस बार बैटिंग में तीन ही ऑप्शन मैंने वापस चूज़ किए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एम रहमान को लिया है इस बार। इस बार मैंने एस कोमेरी पलेलू को इस टीम में शामिल किया है और के अहमद को इस टीम में लिया है। तो तीन बल्लेबाजों के साथ मैं जाने वाला हूँ दोस्तों। वही अगर आप चाहे तो ज़्यादा भी बल्लेबाज ले सकते हैं, लेकिन मैं फिर से ऑलराउंडर में चार ऑलराउंडर्स के साथ जाने वाला हूँ। जैसे कि मैंने बताया पिछले ही बार वी कांधुरिक और ए एल तमीन तस्मीन को तो हम नहीं छोड़ेंगे किसी भी टीम में, लेकिन उनके साथ एच तांदे तांदनी को इस टीम में शामिल किया है और एस पंघल को भी इस टीम में शामिल किया है। ये भी काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर्स है दोस्तों, दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं और उन्होंने अब तक बताया भी है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। हो सकता है आप इन्होंने मैचेस कम खेले हो, इस वजह से इनके पॉइंट थोड़े कम है इन जो नंबर वन और टू पर है उनसे, लेकिन ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों और काफ़ी अच्छी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, इसीलिए इनको इस टीम में शामिल किया है। गेंदबाजी पर चलते तो यहाँ पे पी परवेश को लिया है, पी राय को लिया है, यहाँ पे अब तक नहीं लिया था। एन खान वन को भी लिया है, इनको भी अब तक टीम में शामिल नहीं किया था, दोनों टीमों में नहीं लिया था दोस्तों, तो इसीलिए इन दोनों को मैंने इस टीम में शामिल किया। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू एक बार करा दूंगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं एन चौधरी को हमने लिया है एज अ विकेट कीपर, उसके बाद कोमी रिपू रुपेलू रुपेपू को हमने इस टीम में लिया है, के अहमद को और एम रहमान को लिया है। तीन बल्लेबाज है हमारे पास और चार ऑलराउंडर फिर से है, लेकिन दो दो ऑलराउंडर हमने चेंज किए हैं यहाँ पर। वी कांदूरी को तो लिया है, उसके बाद ए एल तस्मीन को भी लिया है और यहाँ पे हमने दो जो ऑलराउंडर्स लिए हैं, एच तंडनी को लिया है, उसके बाद एस पांगल को लिया है। तो चार ऑलराउंडर भी चारों के चारों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो दोस्तों वही अगर बात कर लेते गेंदबाजी की तो आ, पी राय को लिया है, पी प्रवेश को लिया है, इन दोनों को अभी तक एक भी टीम में शामिल नहीं कर पाए थे हम, तो ज़रूर इनके साथ जाएंगे और एन खान के साथ भी हम ज़रूर जाएंगे। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी ज़बरदस्त बन रही है दोस्तों, देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त टीम बन चुकी है। और इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया एच टांडनी को, ये भी काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक से रेट से बैटिंग तो कर ही सकते हैं, साथ ही साथ इनकी गेंदबाजी में इकोनॉमी भी काफ़ी बढ़िया रहती है, इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया और डबल पॉइंट देंगे हमें बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। तो वही वाइस कैप्टन की बात करें तो के अहमद को बनाया दोस्तों, ये भी काफ़ी बढ़िया बैटिंग करे और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर रहे हैं, तो ज़रूर आप अगर ये अच्छा खेलते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है, जिसी इसीलिए मैं इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। जैसे कि आप बोलेंगे कि मैं हमेशा बोलता रहता हूँ, लेकिन आप ही चेक कर सकते हैं दोस्तों, ये तीनों की तीनों टीमें काफ़ी बढ़िया बनी है। इस टीम को भी अगर आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर है दोस्तों, क्योंकि ग्रैंड लीग में मल्टीपल टीम लगानी है तो आपको ज़रूर इस टीम की ज़रूरत पड़ने वाली है। तीनों टीमें बेस्ट है दोस्तों और तीनों टीमों को आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप ग्रैंड लीग नहीं लगाते हैं तो आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, वरना अगर आप ये तीनों की तीनों टीमें ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए दोस्तों, ज़रूर आपको आप ग्रैंड लीग जीत सकते जीतेंगे, नहीं तो कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग आपको ज़रूर हो सकती है इन तीनों टीमों की वजह से। तो दोस्तों इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और ऑफकोर्स आपको मैं यही कहूँगा, इन तीनों टीमों में अगर आपको कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो आप ज़रूर कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी अगर आप सहमत नहीं है तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा दोस्तों। काफ़ी अच्छी टीमें बनी है, का, काफ़ी रिस्क है आप अगर इनमें चेंजेस करेंगे तो। तो तो दोस्तों आपको मैं फिर से एक बोनस टीम दिखाना चाहता हूँ। ये सिर्फ आपकी मर्जी, आप इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए या फिर स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिए। सबसे पहले हम कीपर पर आ चुके हैं, तो मैंने यहाँ पे तीनों कीपर को लिया है, क्योंकि कोई भी कीपर अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। सी शाह को लिया है, एन चौधरी को लिया है और उसके बाद ए चौधरी को भी इस टीम में शामिल किया है। तीनों कीपर्स को हमने शामिल किया क्योंकि तीनों ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। उसके बाद बल्लेबाजी में भी तीन ही बल्लेबाज हमने लिया है, एम रहमान को लिया है, उसके बाद एस कोरी कोमीरूप पलेलुपू को लिया है और के अहमद को लिया है। तो इस तरह से तीन बल्लेबाजों को भी लिया है। और उसके बाद हम पहले देख लेते हैं ऑलराउंडर, तो वी कौन कांधोरी को लिया है और ए एल तस्मीन को लिया है। तो ये दोनों तो हम लेंगे ही दोस्तों। और गेंदबाजी में भी बात करें तो, तो प्री पी प्रवेश को लिया है, आ, पी राय को लिया है और ए एस एल अमीन को लिया है। तो ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते, देख लेते कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो इस टीम में मैंने कैप्टन बनाया है के अहमद को। जैसे कि आप देख पा रहे हैं सात परसेंट से जो ज़्यादा लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया है और अच्छे खासे अब तक ये पॉइंट दे चुके हैं, तो ज़रूर कोई रिस्क नहीं है दोस्तों इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने में। लेकिन अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो देख सकते हैं two point six one percent ही लोगों को फ़ायदा होने वाला है, जिसमें आप भी रहने वाले हैं।
इसकी वजह से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर आपको ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग भी ज़रूर हो सकती है। तो वही अगर वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों, वाइस कैप्टन मैंने थोड़ा कम रिस्क ही लगाया है क्योंकि पाँच परसेंट से ज़्यादा लोगों ने इनको वाइस कैप्टन लगाया, वो है एस अल अमीन को। जी हाँ दोस्तों, अच्छी खासी विकेटें निकाल रहे हैं और अच्छे खासे पॉइंट दे रहे हैं। तो एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बनी है। तीन कीपर लिए मैंने, सी शाह, एन चौधरी और ए चौधरी। तो तीनों में से किसी ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया तो आपको पॉइंट ज़रूर मिलने वाले। उसके बाद तीन बल्लेबाजों को लिया है, एम रहमान, के अहमद और एस कोरी कोमीरी पलेपू, तो इनको भी मैंने लिया है। तो तीन बल्लेबाज हमारे पास है। उसके बाद दो ऑलराउंडर है, दोनों ने वन थाउजेंड से भी ज़्यादा पॉइंट दिए, जैसे कि मैंने बताया आपको ए एल तस्मीन को लिया है और वी कांदोरी को लिया है। तो इस बार गेंदबाजी में पी राय को लिया है, पी प्रवेश को लिया है और एस एल अमीन को लिया है। तो ये भी टीम काफ़ी बढ़िया तो बनी है दोस्तों। मेरी तो सलाह यही रहेंगी, ये भी टीम आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग में आप मल्टीपल टीम लगाएंगे तो फ़ायदा ज़रूर होगा आपको और आप ज़रूर ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं या फिर आपको अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर हो सकती है। तो ये मैं आप पर छोड़ता हूँ, आपको इस टीम को किसके लिए चूज़ करनी, ग्रैंड लीग के लिए चूज़ करनी है या फिर स्मॉल लीग के लिए, क्योंकि मुझे तो लगता है कि ये भी टीम ग्रैंड लीग के लिए अच्छी खासी रहेगी। तो आप चाहे तो इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए या फिर स्मॉल लीग के लिए। कैप्टन और वाइस कैप्टन मैंने बनाया, कैप्टन के अहमद को काफ़ी बढ़िया बल्लेबाज है दोस्तों और अच्छे खासे पॉइंट अब तक दे चुके हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हैं, साथ ही साथ काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं और अच्छे खासे फॉर्म में, इसीलिए इनको कैप्टन बनाया। वही अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे मैंने एस एल अमीन को वाइस कैप्टन बनाया, इन्होंने भी काफ़ी बढ़िया विकेटें निकाली और दोस्तों इकोनॉमी भी काफ़ी अच्छी दे, कम देते हैं ये, तो ज़रूर आपको फ़ायदा हो सकता है इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने में। आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट ये दे सकते हैं, इसीलिए मैंने इस तरह से ये चौथी टीम आपको बताई। आज तक मैं अब तक सिर्फ तीन ही टीमें बताता हूँ, लेकिन मैंने आज के इस वीडियो में चौथी टीम भी आपको बताई है। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों ये भी। आप इसको भी हम क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में फिर से कहूँगा, इस टीम में भी अगर आप कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन सभी टीमों में ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा दोस्तों, काफ़ी रिस्की साबित हो सकता है ये आपके लिए। तो दोस्तों मुझे तो ये चारों टीम्स काफ़ी पसंद आई हो, I hope आपको भी पसंद आई होगी। और अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ अब तक आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो या फिर आप मेरे चैनल पर नए तो ज़रूर इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।